बिहार में ज़मीन सर्वेक्षण का जो काम था ना, वो 20 अगस्त से जो है शुरू किया गया है और लगभग जो है बिहार के पैंतालीस हज़ार जो मौजा है ना, वहाँ पे भूमि सर्वेक्षण का काम यहाँ पे जारी किया गया है, ठीक है। देखिए, दिक्कत यहाँ पे ये आ रहा है ना कि बहुत सारे लोग ज़मीन का सर्वेक्षण तो करवाना चाह रहे हैं, उनको भी लग रहा है कि नहीं ज़मीन का सर्वेक्षण हो जाएगा तो अच्छी चीज़ है, हमारे नाम से खतियान बन जाएगा, लफड़ा ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसमें दिक्कत कहाँ आ रहा है ना कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपने ज़मीन का जो दस्तावेज़ है ना वो सही ढंग से संभाल कर नहीं रखे हुए हैं। उनके पास जो है ज़मीन का डॉक्यूमेंट नहीं है, क्योंकि ज़मीन का कब्जा वगैरह वगैरह वो किए हुए हैं, जोताबाद कर रहे हैं, उसमें घर बनाए हुए हैं, लेकिन उनका जो पेपर है ना वो सही नहीं है। ज़मीन का सर्वेक्षण शुरू होने से पेपर को लेकर जो है पूरी तरह से हड़कंप मचा हुआ है। आप सभी को पता ही है कि आप रिकॉर्ड रूम में जाएंगे तो वहाँ भी भीड़ लग रहा है, साइबर कैफ़े के दुकान पे जाएंगे तो डॉक्यूमेंट निकलवाने के लिए, रसीद कटवाने के लिए वहाँ भीड़ लग रहा है, अंचल कार्यालय में जाएंगे तो वहाँ और भी ज़्यादा यहाँ पे भीड़ लग रहा है। और कहीं ना कहीं इसमें जो है करप्शन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि जब किसी चीज़ को लेकर हड़कंप मचता है तो उसमें क्या होता है कि करप्शन और भी बढ़ जाता है। वैसे तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग जो है एक करप्शन का मान लीजिए कि आडा ही बन गया है, जो इनके अंचल कार्यालय हैं। आप देखेंगे हर अंचल कार्यालय में या फिर हर जगह जहाँ राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के जुड़ी जो भी ज़मीन का काम होता है वहाँ पे कहीं ना कहीं करप्शन का एक आडा बना हुआ है, ठीक है। अब इसमें जो है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपना डॉक्यूमेंट जो है सही ढंग से तैयार नहीं करवा पा रहे हैं, नहीं निकल निकलवा पा रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि घर से बाहर हैं या फिर उनके जो भी उत्तराधिकारी हैं वो घर से बाहर रहते हैं, उनको जो है काफ़ी यहाँ पे समस्या हो रहा है, ठीक है। ज़मीन सर्वेक्षण को लेकर सर्वेक्षण हर कोई करवाना चाह रहा है, ऐसा नहीं है, लेकिन इसमें विवाद यही आ रहा है ना कि मान लीजिए भाई भाई में सहमति नहीं बन रहा है, उसको लेकर भी यहाँ पे विवाद आ रहा है। साथ ही साथ कई सारे लोगों के पास जो डॉक्यूमेंट नहीं है वो बनवाने में, खोजने में जो है टाइम लग रहा है। तो ऐसे में लेकर जो है लोग काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इसको लेकर जो है चिंतित थे कि भाई हमारा सर्वेक्षण होगा कि नहीं होगा, हमारा ज़मीन कहीं सरकार तो नहीं ले लेगी। इस तरह का कई सारे जो है चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रहा था, जो कि एक सही इन्फॉर्मेशन उनके पास डिलीवर्ड नहीं हो रहा था, ठीक है। इसी बीच बिहार के जो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री हैं दिलीप कुमार जायसवाल जी, उनके द्वारा जो एक फाइनल यहाँ पे अपडेट आया, जिसमें इन्होंने कहा कि हमने जो है आईएएस जो ऑफिसर होते हैं उनको गांव में जो है भेजकर समीक्षा करवाया, जो भी लोकल एरिया के जनप्रतिनिधि लोग होते हैं उनसे जो है समीक्षा किया गया, देखा गया। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना जो कि डॉक्यूमेंट को लेकर जो है प्रॉपर ढंग से तैयार नहीं है। उनके पास ज़मीन है, ज़मीन जोताबाद कर रहे हैं, ज़मीन में घर बनाए हुए हैं, ज़मीन उनके कब्जा में है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका जो डॉक्यूमेंट है ना वो रेडी नहीं है, या फिर वो डॉक्यूमेंट सही ढंग से ढूंढ नहीं पा रहे हैं, घर से बाहर हैं, काफ़ी समस्या है।
तो इसी को देखते हुए इन्होंने जो है तीन महीने की जो मोहलत है ना आपको दी हुई है। ऐसा नहीं है कि आपका ज़मीन का जो सर्वेक्षण है वो बंद हो गया है, क्योंकि काफ़ी सारे अलग अलग जगहों पे देखेंगे तो बोला जा रहा है कि ज़मीन का जो सर्वेक्षण है उसको बंद कर दिया गया है। तो बंद तो किसी हालत में नहीं होगा, क्योंकि सरकार ने ठान लिया हुआ है और बहुत पहले से जो है यहाँ पर आप सभी को पता ही है कि इसके बारे में आप सुनते आ रहे होंगे कि सर्वेक्षण होगा, सर्वेक्षण होगा, लेकिन वाकई में देखेंगे तो अब इसको पूरी तरह से जोड़ दे दिया गया है। तो कहीं ना कहीं सर्वेक्षण तो होगी ही रहेगा, लेकिन हाँ अब आपको तीन महीने का टाइम मिला हुआ है। तो टाइम किनको मिला हुआ है? जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट है, आपके पास सारे पेपर हैं, तो आप अपना फॉर्म को जमा कर सकते हैं शिविर में या फिर ऑनलाइन जमा कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। वहाँ पे पोर्टल क्लोज नहीं किया गया है, सर्वेक्षण के अधिकारी को कहीं हटाया नहीं गया है कि नहीं तीन महीने बाद ही सर्वेक्षण होगा तो आप तीन महीने बाद ही आइएगा लोग, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, सारे काम चल रहे हैं, लेकिन हाँ आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो तीन महीने का जो है आपको यहाँ पे मौका मिल गया कि चलो भाई तीन महीने के अंदर अपना जो भी डॉक्यूमेंट है उसको बनवा लीजिए, फिर ढूंढ लीजिए, तो आपके लिए प्लस पॉइंट है। तो ऐसा मत समझिएगा कि आपका जो ज़मीन का सर्वेक्षण है उसको बंद कर दिया गया है, क्योंकि अगर बंद हो जाएगा तो काफ़ी यहाँ पे लॉस भी होगा, क्योंकि काफ़ी सारे जो है खर्चे हो गए हैं, काफ़ी सारे लोग अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको रेडी करवा लिए हैं और कहीं ना कहीं ज़मीन सर्वेक्षण नहीं होगा तो और भी ज़्यादा सरकार को यहाँ पे दिक्कत होगी, क्योंकि जितना दिक्कत भूमि सर्वेक्षण में कराने में नहीं आ रही ना, उससे ज़्यादा अगर बंद होगी तो फिर दिक्कत होगा। इसलिए दिक्कत होगा कि काफ़ी सारे लोग के पास जो पैसे खर्चा हुए हैं डॉक्यूमेंट बनवाने में, काफ़ी सारे लोग जो घर से बाहर आकर अपना जो है सर्वेक्षण की सारे चीज़ों को तैयारी करवा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर जो है थोड़ा सा बुरा इफेक्ट पड़ने वाला है। ठीक है, तो इसलिए ज़मीन सर्वेक्षण जो है अभी फाइनल रूप से बंद नहीं किया गया है। हालांकि इसको जो है कुछ समय जो जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, जो डॉक्यूमेंट अपना नहीं बनवाए हुए हैं, डॉक्यूमेंट नहीं खोज पाए हैं, उनको जो है तीन महीने का जो मोहलत है वो दे दिया गया है कि चलिए भाई आप तीन महीने में अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको रेडी कर लीजिए। तो बस ये छोटा सा अपडेट था जो मैं आपको बताना चाह रहा था, जो कि ऑफिशियल तौर पे जानकारी निकल के आया हुआ है। अगर आपको बिलीव नहीं हो रहा है तो जो मंत्री जी हैं उनका वीडियो भी देख सकते हैं और साथ ही साथ जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया हुआ है उसको जो है प्रिंट मीडिया में यहाँ पे निकाला गया है, इसकी भी जानकारी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो ज़मीन का सर्वेक्षण बंद नहीं हुआ है, हालांकि इसको तीन महीने का जो मोहलत है वो दे दी गई है। जहाँ कहीं ना कहीं आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, डॉक्यूमेंट रेडी नहीं है तो करवा लीजिएगा और अपना जो फॉर्म वगैरह वगैरह उसको सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद ज़मीन का जो सर्वेक्षण का जो आपका डिक्लेरेशन होता है वो यहाँ पे कर दिया जाएगा तीन महीने के बाद। उसके बाद आपका ज़मीन का सर्वेक्षण पूरी तरह से यहाँ पे कर ली जाएगी। तो मैंने जो है पूरी जानकारी इस वीडियो में बताने की कोशिश किया हुआ है। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल होगा बिहार में ज़मीन सर्वेक्षण को लेकर तो आप चाहें तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। जहाँ तक हमारी नॉलेज होगी वहाँ तक इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।